Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हमारा टॉपिक है ये डेंथस फ्लावर। फ्रेंड्स, आज हम लोग देखेंगे कि इस पे हम गर्मी के सीज़न पर भी कितने अच्छे तरीके से ब्लूम करें। ये फ्रेंड्स, आप इस फ्लावर्स की विंटर में बहुत अच्छे तरीके से केयर करेंगे तो फ्रेंड्स ये सालों साल ये आपके पास टिका रहेगा और ये फूलों से हमेशा लदा रहेगा। फ्रेंड्स, हमें इसकी केयर करने के लिए कुछ ज़्यादा तो नहीं करना पड़ता, लेकिन फ्रेंड्स आप इसकी विंटर में थोड़े अच्छे से केयर करेंगे तो ये काफ़ी अच्छे तरीके से ब्लूम करेगा। फ्रेंड्स, आज हम लोग जानेंगे कि कैसे इसे हम इसके विंटर में इसकी केयर कैसे करें। फ्रेंड्स, हमें इसे ऐसे जगह विंटर में रखना है जहां अच्छी खासी धूप लगे और इसे हमें फॉग या शीत शीतलहर से बचा के रखना है। फ्रेंड्स, आप देखिए इससे इस पर ये प्लांट आप कितने तरीके को लगा सकते हैं। आप इसके बीजों से लगा सकते हैं, इसकी कटिंग लग देखिए इस तरीके से इसमें बीज आते हैं। आप इसे तोड़ के फेंकते जाएंगे तो भी ये खूब ढेर सारा ब्लूम करेगा। देखिए इसमें इस तरीके से इसका सीड पॉट बढ़ता है। फ्रेंड्स, इसी के अंदर छोटा-छोटा इसका बीज रहता है जो आप इसे सेव करके रख लेंगे सुखा के अच्छे तरीके से तो भी आप इसका प्लांट एक अच्छा बना सकते हैं। फ्रेंड्स, हमें जितनी भी ये देखिए इस तरीके से ये एकदम चुंगे झाड़ी की तरह लग रहा है। फ्रेंड्स, आप इसे जितनी भी इसकी पुरानी ब्रांचेस है सभी को हमें कट करते जाना है। आप कोई भी अच्छा सा सीजर ले लीजिए, आप इससे अच्छे तरीके से इसकी सारी ब्रांचों को एकदम प्रून कर दीजिए। एकदम अच्छे, जितने अच्छे तरीके से आप इसकी कटिंग करेंगे फ्रेंड्स ये उतने अच्छे तरीके से पूरे गर्मी के सीजन तक ये फ्लावर देगा। फ्रेंड्स, आप इसकी हार्ड प्रूनिंग करें, देखिए इस तरीके से। अच्छे तरीके से कटिंग करने के बाद फ्रेंड्स हम गमले की मिट्टी को एक इंच गहरा खोद लेंगे और इसे अच्छी तरीके से गुड़ाई करके मिट्टी बाहर निकाल लेंगे। फ्रेंड्स देखिए इस तरीके से हम इसके पूरे प्लांट के नीचे से मिट्टी निकाल लेंगे। और फ्रेंड्स हम जो भी खाद अब यूज करते हैं, हम गोबर की खाद इसमें डालेंगे तो ये और अच्छे तरीके से प्रेस करके हम इसमें डाल देंगे। फ्रेंड्स देखिए इस तरीके से जितने भी आप प्लांट की ये ब्रांचेस कट किए हैं हम फ्रेंड्स इसे फेंकेंगे नहीं। फ्रेंड्स आप इसी से कटिंग लगा के अपने गार्डन में सालों साल कईयों प्लांट बना सकते हैं। आप एक ही प्लांट ला के नर्सरी से कितने सारे प्लांट बना सकते हैं। इस तरीके से हम इसकी लिप्स को तोड़कर इतना सारा हम इसे मिट्टी में लगा देंगे। देखिए इस तरीके से हम इसे मिट्टी में धसा देंगे, पानी डाल देंगे थोड़ा अच्छे तरीके से इसे मिट्टी को प्रेस कर देंगे। और फ्रेंड्स ये देखिएगा कि काफ़ी अच्छा सा ये भी एक प्लांट हो जाएगा। Please thank you friends watching my video. Please हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करिए।